IPL 24 का ठारमा मुकाबला Sunrises हैदराबाद और चैनाई सूपर किंग्स के बीच हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्रेडियम में खेला जाएगा Sunrises हैदराबाद को पिछले मुकाबले में गुजराद टाइटन्स के खिलाफ 7 विकेट से हार का सामना करना पड़ा था Sunrises हैदराबाद ने पहले बलिबाजी करते हुए 8 विकेट के नुकसान पर 162 रन बनाये थे इसके जवाब में गुजराद टाइटन्स के 5 गेंद 6 रहते ही लक्ष का पीछा कर लिया था दूसरी और 6 नई सुपर किंग्स को पिछले मुकाबले में डेली कैप्टल्स के खिलाफ 20 रनों से हार का सामना करना पड़ा था डेली कैप्टल्स ने पहले बलेबाजी करते हुए 5 विकेट के नुकसान पर 191 रन बोर्ड पर लगाए थे जवाब में चनई सुपर किंग्स लक्ष का पीछा करते हुए 6 विकेट के नुकसान पर 171 रनों पर ही सिमट गई थी आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों टीमों के head-to-head records, pitch report और दोनों टीमों के संभावित प्लेइंग 11 के बारे में अगर बात करें pitch report की तो आमतोर पर हैदराबाद के pitch काफी flat मानी जाती है और ऐसे में इस मैदान पर खूब चौक के छक्के देखने को मिलते हैं लेकिन जैसे जैसे माच आगे बढ़ता है तो pitch में spinners को मदद मिलने शुरू हो जाती है IPL इतिहास का सबसे बड़ा score 277 रन एसारच के बलेवाजों ने इस season इसी मैदान पर बनाया था यहां के आकड़े यह कहते हैं कि इस मैदान पर लक्ष का पीछा करने वाली टीम को आधिक सफलता मिलती है ऐसे में जो भी कप्तान यहां टॉस जीतेगा वो पहले गेंदबाजी करने का फैसला कर सकता है वही दोनों टीमों के head-to-head records की बात करें तो अभी तक Sunrizes हदराबाद और चनाई सूपर किंग्स के बीच कुल 19 मैचस खेले गए हैं जिन में से 5 मैच Sunrizes हदराबाद ने जीते हैं वही 14 मैचों में चनाई सूपर किंग्स को सफलता मिली है दोने टीमों के संभावित प्लेइंग 11 के बारे में बात करें तो Sunrizes हदराबाद की तरफ से और महीश तिशना को जगा मिल सकती है अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें यदि आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज क्रिकेट विनर को फॉलो करें और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेर करना ना भूलें